हाय गाइस, आज का लेसन है mistakes, common mistakes during IELTS writing task one. तो पहले ये बता दें कि IELTS राइटिंग टास्क हैं क्या। तो पहला तो है टू, टू राइटिंग टास्क होते हैं, two task and total exam होता है सिक्सटी मिनट्स का राइटिंग का। तो टू टास्क में क्या होता है, पहला टास्क होता है टास्क वन। तो टास्क टू के बारे में हम आज बात नहीं करेंगे, टास्क वन के बारे में बात करेंगे। तो टास्क वन में होता है, एक होता है जनरल। अब जनरल में क्या होता है, जनरल अगर आपने IELTS किया उसमें रीडिंग और राइटिंग बस डिफरेंट होता है। तो रीडिंग में, सॉरी राइटिंग में क्या डिफरेंट होता है कि उसमें डिफरेंट होता है कि जो जनरल है वो, वो एक लेट, लेटर होता है, आपने लेटर किसी को लिखना है, फॉर्मल हो सकता है या इनफॉर्मल हो सकता है। और अगर आपने एकेडमिक लिया तो एकेडमिक में आपको, अगर आपने एकेडमिक IELTS चूज़ किया तो आपने उसमें डायग्राम को सॉल्व करना है, डायग्राम को सॉल्व करना होगा। तो इस डायग्राम पे हम ज़्यादा बात करते हैं आगे जाके। तो IELTS की क्या होती है टास्क वन एकेडमिक के लिए, पहले तो टास्क वन बता लेते हैं जनरल का। तो जनरल में लेटर होता है। तो कौन सी मिस्टेक्स यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स, अगर लेटर आपके बेस्ट फ्रेंड को है या आपके किसी रिलेटिव को है तो आपने यूज़ करना है इनफॉर्मल राइटिंग। तो ये आपने यूज़ करना है इनफॉर्मल। अगर किसी उसके बारे में किसी प्रिंसिपल को लिखना है अपने स्कूल के या किसी बॉस को लिखना है तो आपका होएगा लेटर फॉर्मल। तो ये डिफरेंसेस होंगी जनरल में। तो ये आपने स्टूडेंट्स क्या मिस्टेक करते हैं, वो उल्टा कर लेते हैं, वो कर लेते हैं कि इनफॉर्मल लिख देते हैं बॉस को या प्रिंसिपल या किसी भी अथॉरिटी को, अथॉरिटी फिगर को, और फॉर्मल लिख लेते हैं अपने किसी भी रिलेटिव को। तो ये उल्टा नहीं होना चाहिए। तो ये कॉमन मिस्टेक्स हैं जो जनरल स्टूडेंट्स करते हैं। अब हम देखते हैं कॉमन मिस्टेक्स जो एकेडमिक स्टूडेंट्स करते हैं। कॉमन मिस्टेक्स जो एकेडमिक टास्क वन में होती हैं वो है लिस्टिंग टू मच। तो पहले तो हम बता दें कि क्या होता है टास्क वन। तो वो होता है एक डायग्राम दी होती है, वो हो सकती है फ्लो चार्ट हो, बा, बार चार्ट हो, पाई चार्ट हो। तो उसमें डिफरेंट आपने कंपेयर और कंट्रास्ट करना होता है डिफरेंट चीज़ों को। जैसे ये चार्ट दी हुई है, एक ये चार्ट है और एक ये चार्ट है। तो इसमें से क्या कहते हैं कि इसमें पॉपुलेशन ग्रोथ इतनी है, पॉपुलेशन ग्रोथ इतनी है, कम है, तो इसमें कर लें ट्वेंटी परसेंट, इसमें कर लें फोर्टी परसेंट। तो आपने फिर और भी इसमें स्टैटिस्टिक्स दिए होंगे, तो आपने स्टैटिस्टिक्स का फ़र्क बताना है, तो इनको कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट करना है। तो उसमें क्या होता है कि मिस्टेक्स कौन सी वो करते हैं, हम बताते हैं अभी। तो कॉमन मिस्टेक्स हैं, सबसे पहले टू मच लिस्टिंग।
बहुत ज़्यादा लिस्टिंग करना, पूरा मतलब कि की पॉइंट्स बस बताने होते हैं डायग्राम के, हर चीज़ नहीं लिस्ट करनी होती कि डायग्राम में ये लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है। याद रखें कि ये बस 150 वर्ड्स का है और आप अगर ऐसे लिखते हैं तो आपके 1000 वर्ड्स तक हो जाएंगे। तो आपने बस मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लिखनी है। और सेकंड है नो लिस्टिंग। तो कभी कभी ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, उनको समझ नहीं आती क्या लिखना है, तो वो बिल्कुल कुछ नहीं लिस्ट करते उसके बारे में, डायग्राम के बारे में या पाई चार्ट या जो भी फ्लो चार्ट दी होती है, तो चार्ट या डायग्राम के बारे में कुछ भी लिस्ट नहीं कर पाता है। फिर है नो कंपैरिजन। नो कंपैरिजन अगर हुआ तो इसका मतलब है कि आपने कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट करना है, बट कभी कभी आप गलत, आप बिल्कुल कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट नहीं करते, आप बस लिखते जाते हैं लिखते जाते हैं अबाउट नथिंग इन पर्टिकुलर। तो फिर नेक्स्ट होएगा नो प्रॉपर सेंटेंस स्ट्रक्चर। तो अगर कोई प्रॉपर सेंटेंस स्ट्रक्चर नहीं दिया हुआ, प्रॉपर ग्रामर नहीं उसकी, प्रॉपर वोकैब नहीं उसकी, फिर तो आपका बिल्कुल आपका बैंड फाइव से आगे नहीं जाएगा। तो अगर आपने सेवन या एट बैंड लेके आना है तो आपने लिस्टिंग करनी है, पहले तो आपने लिस्टिंग सही करनी है, फिर आपने कंपैरिजन करना है, फिर आपने प्रॉपर सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ करना है। इन्हीं तीनों चीज़ों से आपका टास्क वन में सेवन या एट बैंड आएगा। तो इसके साथ मैं लेसन एंड करना चाहता हूँ। अगर आपने हमसे कांटेक्ट करना है तो नीचे दिए हुए नंबर्स में हमें राब्ता करें और अल्लाह हाफ़िज़।